लाते हर जिला के महवाडान प्रखंड में बीती दिनों विदेसी सराब की बिक्री में लगातार अनियमित्ता के सूचना अधिकारियों को मिल रही थी इसके बाद सोमवार कुवानुमंडल पतादिकारी नित निखिल सूरीन छापे मारी टीम बना कर विदेसी सराब की दुकानों पर पहुंचे जहां सराब की बिक्री निर्धारित मुले से अधिक लेने के सत्यापन के बाद दुकान को सील कर दिया गया इस समद में स्डियों स्री सूरीन ने बताया कि कई दिनों से लोगों के द्वारा ये सूचना मिल रही थी कि विदेसी सराब दुकानदार के द्वारा निर्धारित मुले से अधिक दाम लेकर सराब की बिक्री की जा रही है साथ ये अन्य गहर कारूनी गतिविधियों की भी आशंका को देखते हुए मभवाडान बाजार इस विदेसी सराब की दुकान को विभागी कारवाई होने तक सील कर दिया गया है दुकान में कारेलत कर्मियों को सूचित कर हस्ताक्षर ले लिया गया है इस चाफे मारी दल में स्डियों नित निखिल सुरीन दंडादिकारी जीतिंद्र कुमार गुप्ता थाना प्रभारिया सुतोस यादव समेद पुलिस के कई जवान सामिल थे